जो लोग आपके जजबातों की कदर नहीं करते हैं, उन्हें अलविदा कहने में कोई बुराई नहीं है, संभाल कर रखी हुई चीज और ध्यान से सुनी हुई बात, कभी न कभी काम आ ही जाती है। जो लोग आलोचना से डरते हैं, वो जीवन में कुछ नहीं कर पाते हैं, सफर जितना कठिन होता है, मंजिल उतनी ही शानदार होती है, घमंड से भी कुछ रिष्टे अकसर खत्म हो जाते हैं। कसूर हर बार गलतियां का नहीं होता, शंका का कोई इलाज नहीं और चरित्र का कोई प्रमाण नहीं, मौन से अच्छा, कोई साधन नहीं, और शब्द से तीखा कोई बहन नहीं। हर करीबी इनसान को अपने राज मत बताओ, क्योंकि जो आपके साथ हैं, वकल आपके खिलाफ भी हो सकते हैं। जिन्दगी का एक उसूल हमेशा रखना, पहचान सब से रखना लेकिन भरोसा सिर्फ खुद पे करना, जिन्दगी में सब कुछ दोबारा मिल सकता है, लेकिन वक्त के साथ खोया रिष्टा और भरोसा दोबारा नहीं मिलता, जो खुश होते हैं लोग उन्हीं के हाल-चाल और जो तकलीफ में होते हैं, उनके तो नंबर भी गुम हो जाते हैं, लाइफ में कौन आता है, ये इंपोर्टन नहीं है, आखिर तक कौन रहता है, ये इंपोर्टन है, जिन्दगी में दो चीजें कभी मत करना, जूठे आदमी के साथ प्रेम, और तू, सच्चे आदमी के साथ गेम, खुश है, तो एक बूद भी बरसाथ है, दुखी मन के आगे, समंदर की भी क्या उकात है, गल्ती चाहे किसी की भी हो, जुकता हमेशा वही है, जिसे रिष्टे की कदर और उसे निभाने की फिक्र हो, माना कठिनाई आने से आदमी अकेला हो जाता है, लेकिन कठ इसे प्रसन करना चाहते हैं, श्री कृष्ण कहते हैं, इंसान कर्म करने में तो अपनी मनमानी कर सकता है, मगर फल भोगने में नहीं, ब्रह्मांट की सभी सार्थक शक्तियां, तभी तुम्हारे साथ हो सकती है, जब तुम मन, हृदय और वचन से स्वच्छ हो, शेर लंबी चलांग लगाने के लिए एक कदम पीछे लेता है, इसलिए जब जिन्दगी आपको पीछे धकेलती है, तब डरे नहीं, क्योंकि जिन्दगी आपको लंबी चलांग लगाने के लिए मौका दे रही है, इंसान सिर्फ एक वजह से अकेला पड़ जाता है, और वह है, जब उ आते हैं और लोग हमेशा याद रहते हैं, लोगों की बातें कभी दिल पर नहीं लेनी चाहिए, लोग तो अमरूद खरीदते समय पूछते हैं, मीठे हैं ना, फिर बाद में नमक लगा कर खाते हैं.